Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज की इस वीडियो में देखेंगे जो भी छात्र BSc sorry BA 1st semester में है, B.Sc (1st semester में है, उनके लिए हम लेके आए हैं बेटा Sociology का जो इंपोर्टेंट मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन दिए हैं उन क्वेश्चनों के आंसर के लिए। देखो आपसे पूछेगा, पूरा सिलेबस मैं आपको क्लियर करा रहा हूं कि समाज और एक समाज की परिभा अंतर पूछ लेता है कि समाज किसे कहते हैं और एक समाज किसे कहते हैं, इन दोनों में अंतर पूछता है। मैं आप दोनों में अंतर स्पष्ट कर रहा हूं, समाज और एक समाज में अंतर। देखो समाज और एक समाज में अंतर तालिका आपको बना रखी है। देखो एक समाज, ये वाला पोजीशन पूरा एक समाज का है और ये समाज कहलाता है। देखो पहला ऑप्शन डालेंगे कि समाज में सॉरी समाज से सामाजिक संबंधों की संपूर्ण व्यवस्था का बोध होता है। इसमें एक समाज में डालेंगे कि एक समाज से व्यक्तियों के कुछ विशेष संबंधों का बोध होता है, मतलब कुछ विशेष संबंध है उनके आपस के, वही संबंध दिखाई देता है एक संबंध से, और समाज से पूरे समाज का, संपूर्ण समाज का बोध होता है। समाज का क्षेत्र विस्तृत एवं जटिल होता है। समाज का जो क्षेत्र होता है वो विस्तृत और जटिल होता है, लेकिन एक समाज का जो क्षेत्र होता है वो तुलनात्मक रूप से सीमित होता है, तुलनात्मक रूप से सीमित होता है। तीसरा पॉइंट डालेंगे कि समाज सामाजिक संबंधों का जाल होने के कारण क्या है, वो अमूर्त है। ठीक है, उसमें एक समाज में तीसरी हेडिंग डालेंगे कि एक समाज व्यक्ति का समूह होने के कारण मूर्त है, वो मूर्त है, ये अमूर्त है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अमूर्त और मूर्त की परिभाषा भी मैंने दी है ऊपर, वीडियो देख लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आल टेली प्ले प्ले लिस्ट में चले जाना, प्ले लिस्ट में जाके भी देख सकेंगे, प्ले लिस्ट में सारे दे रखे हैं, प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ कह रहा है समाज में सभी व्यक्तियों के व्यवहार और क्रियाओं का समाज समान होना आवश्यक नहीं है। यहां बोला गया, चौथा पॉइंट लिखा गया है कि समाज में सभी व्यक्तियों के व्यवहार और क्रियाओं का समान होना आवश्यक नहीं है। ऐसा नहीं है कि सभी जो लोग हैं वो अपनी क्रिया और व्यवहार एक जैसे करते हो, ऐसा आवश्यक नहीं है, समाज कहलाता है। लेकिन एक समाज में क्या होता है, एक समाज के सदस्यों के व्यवहार और क्रियाओं में समानता होना आवश्यक है। मतलब एक जो समाज होगा, जो एक समाज होगा वो खाएगा उतने टाइम, मतलब जो भी काम करेगा, क्रिया करेगा, व्यवहार करेगा, जैसा व्यवहार करेगा, क्रिया करेगा, वो एक समान करेगा, एक समाज कहलाता है। ठीक है, तो जिसने भी देखो इस तरीके इसको एक समाज और समाज के अंतर को हम देखेंगे, स्पष्ट किया है, और आप इस तरीके से आप लिख के आएंगे एग्जाम में। नेक्स्ट वीडियो में हम समाज की संस्थाओं में क्या भूमिका होती है, समाज की, समाज में जो संस्थाएं होती हैं उनमें क्या भूमिका है, उस भूमिका के बारे में एक्सप्लेन करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना। Thank you for watching this video, bye bye.